करता कोई और भरता कोई और। अब आप सोच रहे होंगे कि ये पहेलियाँ क्यों बुझा रही है, यहाँ पे आके हम पहेलियाँ सुनने नहीं आते मैडम तुम्हारा, यहाँ पे आके हम बिग बॉस का न्यूज़ सुनने आते हैं, टाइम निकालते हैं कि बिग बॉस से रिलेटेड न्यूज़ सुनेंगे, हमें पहेलियाँ पता है मत समझाओ, मेन मुद्दे पर आओ। तो यार इतना भड़क क्यों रहे हो यार, थोड़ा तो स्टार्टिंग में लो सब स्टाइल मारते हैं तो मुझे भी मारने दो, तब मेन मुद्दे पर आऊँगी ना। तो सबसे पहले क्या हुआ है बिग बॉस में, क्यों ट्रेंड हुए हैं eijaz khan, क्यों फटकार पड़ी है eijaz khan को, इसकी सारी डिटेल, सारी गॉसिप आप सबके सामने लेकर आई हूँ। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए। हेलो गाइस, मैं पूजा और आप देख रहे हैं Film Window. तो यहाँ पर जो है सबसे पहले वीकेंड के वार में जाते हैं और वीकेंड के वार में आपको बताती हूँ कि जमकर फटकार लगी है eijaz khan को। अब हम यहाँ से चलते हैं फ्लैशबैक में और हम देखते हैं क्या इस हफ्ते eijaz khan ने कोई गलती की है, किसी को भला बुरा कहा है जिस वजह से उनको इतनी ज़्यादा डांट पड़ गई है। तो मैं आपको कहूँगी नहीं, कुछ ऐसा कुछ भी नहीं किया है eijaz khan ने। तो अब आप सोच रहे हैं अरे यार तो बताओ ना हुआ क्या है, क्यों उसको फटकार पड़ी है। तो भाई मैं बता रही हूँ, बता रही हूँ। तो यहाँ पर क्या हुआ है, हम सबको पता है कि जैस्मीन और राखी के बीच तगड़ी वाली लड़ाई हुई थी और उसके बाद वो जो टोपी है वो जाकर जैस्मिन भसीन ने पहना दिया था RakhiSawant को। उसके बाद राखी के नाक में लग गई थी, बहुत बवाल हुआ था और eijaz khan ने बोला भी था यार राखी की नाक, तो ये सब पूरा सिचुएशन हुआ था। अब उसके बाद इसी मुद्दे पर भड़क गए हैं SalmanKhan eijaz khan पर कि तुमने स्टैंड क्यों नहीं लिया जब तुमने देखा था। तो eijaz khan कहते हुए नज़र आते हैं कि मैंने देखा और मैंने बोला भी कि अरे राखी की नाक, लेकिन उसके बाद मैंने कुछ बोला नहीं। उसके बाद इसी पूरे मुद्दे पर बहुत ज़्यादा बरसे हैं SalmanKhan eijaz khan पर कि तुमने स्टैंड क्यों नहीं लिया। तो इसीलिए मैं आपको पहेलियाँ बुझा रही थी, करता कोई और भरता कोई और। आप लोग तो मेरे पे ही चढ़ जाते हो कि न्यूज़ सुनने आई हूँ मैं, तो मैं सुना ही रही हूँ ना न्यूज़ आपको। तो ये सब पूरा मुद्दा है गाइस, पूरी you know आज वीकेंड के बारे में आपको सारी चीज़ें देखने को मिली है, मिलेगी। और इसी सब के बीच eijaz khan social media पर ट्रेंड भी करने लगे हैं इन अ पॉजिटिव वे। सब लोग eijaz khan पर प्यार लुटा रहे हैं, eijaz khan की तारीफ़ भी हो रही है। वो जो ट्रेंड कर रहे हैं वो है बिग बॉस जो है अधूरा है eijaz khan के बिना, bigg boss means Eijaz Khan. तो इस तरीके से लगातार फैंस जो है प्यार लुटा रहे हैं eijaz khan पर और बिना मतलब का जो डांट है eijaz khan को जो सुननी पड़ी है उसके बाद से ही फैंस कहीं ना कहीं हर्ट हुए हैं और Social Media पर जमकर तारीफ़ कर रहे हैं eijaz khan की। वेल क्या।